तुम आम खाते हो इस सेंटेंस की इंग्लिज जानेंगे आज की इस वीडियो में तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिज में ट्रांसलेट करते हैं तो दोस्तों इस सेंटेंस के अंत में हैं खाते हो तो जब भी इन इस सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ ती है ता है ते है आ यू उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब वर्ब इसमें खाते हो यानिकी इट अब यहाँ पे देखें इट के साथ यस या यस नहीं लगाना है जब subject यू रहता है तो उसके क्रिया में यस यस नहीं लगाते हैं उसके बाद हम लिखेंगे object या जो भी other words होते हैं में आम तो इट के बाद लिखेंगे mangoes या फिर आप यह mango भी लिख सकते हैं या फिर आप इसको plural भी बोल सकते हैं क्योंकि यह आधत को भी बताता है तो mangoes जी लिख दिजे सबसे अच्छा रहेगा you eat mangoes क्या तुम आम खाते हो के इंगलिस you eat mangoes यदि यही sentence negative हो जैसे कि तुम आम नहीं खाते हो तो negative sentences को बनाने के लिए do या ड़ज का परयोग करते हैं और do या ड़ज के बाद not लगाते हैं जैसे कि तुम आम नहीं खाते हो के इंगलिस you do not eat mangoes you do not eat mangoes और यदि यही sentence interrogative हो मतलब की इदि sentence होता के क्या तुम आम खाती हो तो देखे जब क्या starting में होता है तो क्या की meaning नहीं लिखते हैं पहले do या ड़ज लिखते हैं उसके बाद subject फिर भर do you eat mangoes do you eat mangoes दोस्तो मिलते हैं इसी तरह के और भी Hindi to English translation के next वीडियो में और ऐसे और भी sentences का English translation वीडियो देख लें के लिए इस चैनल की playlist में जाएं जहां पर आपको सभी sentences का sentence मिल जाएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लिजे ताकि आगे भी आपको ऐसे ही Hindi to English translation की वीडियो मिलती रहे